Hello friends, welcome to my channel. आज देखिए हमने बेबी hairband बनाया है, बहुत ही सुंदर है, सिंपल है इसे बनाना। आपके घर में अगर बेबी हैं तो आप ज़रूर इसे बनाएं और बचे हुए उनसे भी आप इसको तैयार कर सकती हैं, क्योंकि बहुत ही थोड़ा सा ऊन इसमें लगता है। इसका डोर ना बहुत ही सिंपल है, ये बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाता है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं हमेशा नई डिज़ाइन लेके आती हूँ। फर्स्ट टाइम तो डिज़ाइन मेरे ही चैनल पे आपको इसी तरह का देखने को मिलेंगे। इसके बाद तो बहुत से लोग हैं जो मेरा ही डिज़ाइन बना के अपने चैनल पे डालते हैं। मुझे बहुत अच्छा लगता है कि मेरा डिज़ाइन उन लोगों को भी पसंद आता है, इसीलिए बना के अपने चैनल पे डालते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए हमें यहाँ पे चैन बनाना है। एक चैन हमने बनाया, एक चैन और बनाएंगे, दो चैन। इसके बाद धागे को खींच लेना है पफ बनाने के लिए। देखिए इस तरीके से यहाँ से हम धागे को निकालेंगे। एक बार देखिए हमने धागा क्रोशिया में ले लिया है। फिर इसी वाले फंदे से देखिए ये दो बार धागा हमने क्रोशिया में ले लिया है। ये देखिए तीन, एक ही फंदे से हमें धागे को निकालना है। ये चार, पाँच, तो पाँच ही बार हमें धागा लेना है। अब एक साथ इन फंदों को हम बंद कर देंगे। बहुत ही सिंपल है, आप ध्यान से देखिए और पूरा video देखिए ताकि आपको समझ में आए। तो देखिए यहाँ पे एक चैन और बना लेंगे। अब इसके बाद फिर हम पफ बनाएंगे। धागे को हमें खींच लेना है थोड़ा सा इस तरीके से, और देखिए धागा क्रोशिया में लेने के बाद फिर ये जो हमने बंद किया है फंदा, इसी के अंदर से देखिए हम धागे को निकाल रहे हैं। तो एक बार हमने फिर धागा निकाला है। देखिए दो बार, तीन, चार, पाँच, तो पाँच ही बार हमें धागा लेना है और फिर इन फंदों को बंद कर देना है एक साथ। यहाँ पे एक चैन और बना लेंगे ताकि ये जो बंद कर रहे हैं टाइट रहे। फिर धागे को खींच के और फिर हम देखिए इस फंदे के अंदर से धागे को निकालेंगे। तो इसके अंदर भी हम पांच राउंड इसे धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे। और इसके बाद देखिए इन फंदों को हम बंद कर देंगे।
ये देखिए इस तरीके से हम आगे और बना लेंगे। इसमें इसमें हमने टोटल बारह पफ बनाए हैं। ये चार या पाँच साल बेबी के लिए है। अगर आप और बड़ी साइज बनाना चाहते हैं तो पफ और बढ़ा सकते हैं। अब इसके आगे देखिए यहाँ पे हम चैन बनाएंगे। ये देखिए एक चैन हमने बनाया, दो, तीन, चार, पाँच। तो यहाँ पे देखिए हमें पांच चैन बनाना है। अब इस देखिए यहाँ पे ये जो पफ का फंदा है ये बीच में यहाँ पे इसको हम बंद करेंगे। देखिए ये जो क्रोशिया में फंदा था इसी के अंदर से हमने धागे को निकाल लिया है। फिर इसके आगे देखिए हम पफ बनाने के लिए धागे को खींचेंगे, मतलब डिजाइन यहाँ पे बनाएंगे पफ जैसा। और फिर इसी फंदे के अंदर से देखिए हम यहाँ से धागा निकाल ले रहे हैं। तो एक बार ये धागा हमने निकाला है इसमें से, ये दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो यहाँ पे देखिए सात बार ऐसे धागा निकाल लेना है। अब इनको हम बंद करेंगे, तीन तीन धागा इसके अंदर देखिए हम रख के इसको बंद कर रहे हैं। इसे पांच पार्ट में हमें बंद कर लेना है। तीन तीन धागा इसके अंदर लेते हुए इसको पांच पार्ट में हम बंद कर लेंगे। ये देखिए हमने पांच पार्ट में इसको बंद कर दिया है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे जो ऊपर है हमने बंद किया है, इसी में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए फर्स्ट वाले में सिंगल क्रोशिया ये बना ले रहे हैं और यहाँ पे देखिए फिर आगे हम बना रहे हैं। ये दो सिंगल क्रोशिया हो गया है। तो हर फंदे में इसे बनाते हुए जाना है। तो हमने पांच पार्ट में इसको बंद किया है, तो पांच सिंगल क्रोशिया इसके अंदर बना लेंगे। ये देखिए लास्ट का है, इसको बंद कर लेंगे। देखिए बन गया है। अब इसके बाद ये आगे जो पफ है देखिए अब इसके वाले फंदे में इसको हमें बंद कर देना है। यहाँ पे देखिए इस तरीके से बंद कर देना है, धागे को खींच लेंगे। अब इसके आगे ये देखिए हमारा ये डिजाइन एक बन गया है। अब फिर हम यहाँ पे चैन बनाएंगे, तो एक, ये दो, तीन, चार, पाँच, यहाँ पे पांच चैन बना के फिर आगे वाले पफ में इसके फंदे में यहाँ पे इसको ला के बंद कर देंगे। ये देखिए फिर धागे को खींच के अभी जो हमने डिजाइन बनाया है देखिए इसी फंदे में से सात राउंड इसे धागा क्रोशिया में निकाल के फिर हम यही डिजाइन बनाएंगे जो अभी हमने बनाया।
देखिए कितना सिंपल है इसे बनाना, बस धागे को खींच के इसको तैयार कर लेना है। और यहाँ पे देखिए हमने सात बार ये धागा crochet में ले लिया है। अब इसको हम पांच पार्ट में बंद करेंगे, तीन तीन धागा इसके अंदर लेते हुए। यहाँ पे देखिए हम इसको तीन धागा लेते हुए बंद कर रहे हैं। थोड़ा धागा एक दो इधर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। और देखिए हमने पांच पार्ट में इसको बंद कर लिया है। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट वाले में सिंगल crochet बना रहे हैं। हर फंदे के अंदर यहाँ पे सिंगल crochet बनाते हुए जाएंगे। तो पांच पार्ट में बंद किया तो पांच सिंगल crochet बनेगा। ये देखिए लास्ट का इसको बना के अब फिर इसके आगे पफ में इसको बंद करेंगे। यहाँ पे देखिए इसी फंदे के अंदर इसको बंद कर देना है। अब इसके आगे फिर देखिए यहाँ पे पांच चैन बनाएंगे। एक पफ में हमें चैन बनाना है और एक पफ में हमें डिजाइन बनाते हुए जाना है। यहाँ पे लाके इसको बंद कर देंगे। तो देखिए इसको हमने बंद कर लिया है। अब इसके आगे जैसे हमने ये दो डिजाइन बना के तैयार किया, फिर आगे हम बना लेंगे। तो देखिए इसमें हमने ये छः डिजाइन बना के तैयार किया है एक साइड में। अब इसको टर्न करना बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने डिजाइन को बंद नहीं किया है। अब यहाँ लास्ट का जो ये पफ है, अब इसके फंदे में इसको हम पहले बंद कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे अब आगे हम चैन बनाएंगे तो एक दो तीन, तीन चैन बना के फिर इसको टर्न करेंगे। और इसी वाले फंदे में देखिए इसको हमें बंद कर देना है। ये देखिए बंद कर लिया। फिर इसके आगे हम पांच चैन बनाएंगे और इसको लाके पफ वाले फंदे में बंद कर देंगे। यहाँ पे देखिए ये जो पफ का फंदा है इसी के अंदर हम इसको बंद कर दे रहे हैं। ये देखिए अब इसके बाद धागे को खींच लेना है और फिर इसी वाले फंदे में से देखिए हम सात राउंड धागा निकालेंगे। तो एक राउंड हमने धागा निकाल लिया है। ये देखिए दो तीन चार पाँच छः, ये देखिए सात, सात बार हमने धागा ले लिया है। अब इसको बंद करेंगे पांच पार्ट में।
यहाँ पे तीन तीन धागा इसके अंदर लेते हुए इसको पांच पार्ट में बंद कर रहे हैं। अब इसके बाद देखिए हम सिंगल Crochet बनाएंगे। ये जो हमने पार्ट बंद किए हैं इसी के फंदे में से ऊपर वाले में देखिए यहाँ पे सिंगल Crochet हर फंदे के अंदर से बनाते हुए जाना है। ये देखिए हमने इसको बना लिया है। अब इसके बाद हम इसको पफ में बंद करेंगे। यहाँ पे देखिए जो पफ का फंदा है यहाँ पे इसी में इसको बंद कर दे रहे हैं। ये देखिए एक डिजाइन हमारा बन के तैयार हो गया। कितना सिंपल है इसे बनाना, देखिए बहुत ही सुंदर है लग रहा है और बनाने में भी बहुत ही इजी है। और फिर आगे देखिए यहाँ पे हम पांच चैन बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच। पांच चैन बना के फिर देखिए यहाँ पे ये जो पफ का फंदा है इसी के अंदर हमें इसको बंद कर देना है। एक पफ में देखिए फिर हम धागे को खींच लेना है और फिर इसी पफ वाले फंदे में से यहाँ देखिए सात राउंड इसे धागा हम Crochet में निकाल के लेंगे। तो एक पफ में हमें डिजाइन बनाना है और एक पफ में एक पांच चैन बना के बंद कर देना है। अब देखिए इसको हम पांच पार्ट में बंद करेंगे। तीन तीन धागा इसके अंदर रखते हुए इसको बंद कर देना है। ये देखिए हमने इसको बंद कर लिया है। अब इसके बाद हम सिंगल Crochet बनाएंगे इसके ऊपर। यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाले में इसके फंदे के अंदर से सिंगल Crochet बना रहे हैं। यहाँ पे हम पांच सिंगल Crochet बनाएंगे। ये देखिए बन गया है पांचों। अब इसके बाद हम यहाँ पे बंद कर देंगे। देखिए आगे जो पफ है इसके फंदे में इसको बंद कर रहे हैं।
ये देखिए दो डिजाइन हमारा बन के तैयार हो गया है। और देखिए कितना सिंपल है, बहुत ही सुंदर लग रहा है। और आगे इसी तरीके से हम इसमें बना के तैयार कर ले रहे हैं। तो देखिए ये छः डिजाइन हमने बना के तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल है। अब इसके बाद हम इसका डोर बनाएंगे। तो देखिए पहले हम यहाँ पे एक चैन बना के, ये जो हमने तीन चैन बना के देखिए यहाँ पे बंद किया था, इसी के अंदर पहले हम धागे को निकाल के बंद कर ले रहे हैं इस तरीके से, क्योंकि धागा हमें ऊपर की साइड बीच में करना है। और आगे यहाँ पे देखिए हम दो चैन बना के और फिर इसी फंदे के अंदर यहाँ डबल क्रोशिया बना रहे हैं। बहुत ही सिंपल है डोर बनाना। और फिर आगे देखिए दो चैन बनाएंगे और फिर डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इसी वाले फंदे में से यहाँ से देखिए डबल क्रोशिया ये बना रहे हैं। और फिर आगे दो चैन बनाएंगे और फिर देखिए हम इसी वाले फंदे में से जो फंदा बीच में बनता है इसी में हम डबल क्रोशिया बना रहे हैं। तो सिंपल है इसे बनाना, दो दो चैन करके और डबल क्रोशिया बनाते हुए जाना है। आप जितना बड़ा इसे बनाना चाहें इस डोर को, आप उतना बड़ा इसको बना सकती हैं। आगे इसी तरीके से हम इसको बना लेंगे इसमें। और तो देखिए हमने इसमें टोटल बीस फंदे बनाए हैं। आप इसकी लंबाई और बड़ा कर सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए हम ये थोड़ा सा डिजाइन बना दे रहे हैं इसके लास्ट में। तो यहाँ पे देखिए एक चैन बना रहे हैं, दो तीन चार, चार चैन बनाने के बाद देखिए इसी वाले फंदे में से देखिए धागे को निकाल के क्रोशिया में लेना है। तो एक बार ये धागा हमने ले लिया है। यहाँ पे देखिए दो तीन चार पाँच छः, छः धागा निकालने के बाद इन फंदों को एक साथ बंद करके फिर आगे हम इसके अंदर पांच चैन बनाएंगे। और यहाँ पे देखिए जहाँ ये जो फंदा है इसी के अंदर हम इसको बंद कर दे रहे हैं। यहाँ पे धागे को कट कर देना। देखिए ये डिजाइन बन गया है। तो यहाँ पे देखिए हमने ये दूसरा वाला भी डोर तैयार कर लिया है, दोनों डोर हमारा बन गया है। अब इसमें हम मोती लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सुई धागे से हम मोती लगा रहे हैं, तो नीचे की साइड से इसे सुई को निकालना है इस तरीके से। देखिए धागे को खींच लेना है। अब इसके अंदर हम मोती डालेंगे। देखिए यहाँ पे गोल्डन कलर का हमने मोती लिया है और फिर यहाँ से सुई को डालना है नीचे की साइड।
देखिए इस तरीके से, और उल्टा करके इसको हम बंद करेंगे। यहाँ पे देखिए नोट लगा ले रहे हैं। और ये जो धागा है इसको कट कर देंगे। ये जो धागा दिख रहा है इसको हम क्रोशिया से अंदर की साइड कर लेंगे। यहाँ पे देखिए यहाँ से खींच के इसको अंदर कर लेंगे इस तरीके से, और धागा दिखेगा भी नहीं। देखिए ये धागा नहीं दिख रहा है और मोती यहाँ से देखिए हमने लगा लिया है तो बहुत ही सुंदर लग रहा है। और आगे हम इसी तरीके से लगा लेंगे हर डिजाइन में। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको लगा के तैयार कर लिया है। देखिए हर डिजाइन में हमने मोती लगा लिया है और देखने में बहुत ही सुंदर लग रहा है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही इजी है और बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट में बताएं हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह का वीडियो देखने के लिए। तो फिर मिलती हूँ किसी नए डिज़ाइन के साथ। Thank you.